Hello friends, welcome back. आप देख रहे हैं सी टॉक, मैं हूं नीलिमा। सी टॉक की पहली वीडियो थी तो मैंने सोचा कि क्यों ना हम इस सेंसिटिव टॉपिक के बारे में बात करें जो है Female Khatna, जिसे हम F G M female genital mutilation कहते हैं। ये पूरे वर्ल्ड के साथ साथ इंडिया में भी होता है। आज की वीडियो में मैं आपको Female Khatna की पूरी नॉलेज देने वाली हूँ। ये क्या होता है, कितने तरह का होता है, कहाँ पे होता है, इसके खिलाफ इंडिया में क्या कुछ चल रहा है और अभी की लेटेस्ट न्यूज़ क्या है, इसके अगेंस्ट हमारे Supreme Court ने क्या बोला है, सब कुछ आज की वीडियो में आपको मिलने वाला है। सो वीडियो को पूरा देखिएगा अगर आपको पूरी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो, क्योंकि Female Khatna जो है या एफ जी एम जो है female genital mutilation, उसको लेकर बहुत सारे लोगों की बहुत सारी धारणाएं हैं। लाइक जो हिंदू लोग हैं वो बोलते हैं कि हमें क्या करना है, हमारे धर्म में तो ये होता नहीं है। मुस्लिम्स हैं तो उनका कहना है कि हमारे यहाँ ये नहीं होता है। सो, जो Female Khatna है वो मुस्लिम्स में, हिंदू में, क्रिश्चियन में, मतलब किसी धर्म में नहीं होता है। एक्चुअली में ये एक समुदाय है इंडिया में जो है दाऊदी बोहरा कम्युनिटी। ये एक कम्युनिटी है, अच्छी कम्युनिटी है, पढ़ी लिखी है, यहाँ पे एजुकेशन बहुत ज़्यादा है, they are rich also, but ये जो कुप्रथा है वो उनके यहाँ पे है, जिसके खिलाफ अब बहुत सारे लोग आगे आ रहे हैं। और सबसे पहले बात करेंगे कि Female Khatna होता क्या है। तो Female Khatna जो होता है सात से चौदह साल की बच्चियों के साथ किया जाता है। छोटी सी बच्ची को अंधेरे कमरे में ले जाया जाता है और ले जाने वाली उनकी माँ, उनकी मौसी, उनकी दादी होती हैं। उनकी फैमिली की जो बड़ी फीमेल होती हैं वो उन्हें ले जाती हैं एक अंधेरे कमरे में। वहाँ पे उनके जो नीचे के कपड़े होते हैं उनको निकाल दिया जाता है। एक बूढ़ी सी अम्मा आती हैं जो कि बिल्कुल भी ट्रेन नहीं होती हैं, कोई मेडिकल ट्रेनिंग नहीं होती है उनके पास, कोई मेडिकल इंस्ट्रूमेंट भी नहीं होते हैं, कोई ब्लेड, कोई चाकू या कोई भी धारदार नुकीली चीज़ होती है उनके हाथ में। और बच्ची को पकड़ा जाता है, उनकी फैमिली मेम्बर्स ही जो होती हैं वो उनके हाथ पैरों को पकड़ लेती हैं और फिर उनके जो प्राइवेट पार्ट का एक छोटा सा भाग होता है clitoris, जिसका साधारण बोलचाल की भाषा में कोई नाम नहीं है क्योंकि ये बहुत ही अनकॉमन है, बहुत सारे लोग इस पार्ट के बारे में जानते भी नहीं हैं। तो जो clitoris होता है उसका काम होता है आपको सेटिस्फैक्शन देना जब भी आप सेक्सुअली एक्टिव होते हो। सो, ये छोटा सा पार्ट होता है आपकी वेजाइना के अंदर, उसको ये लोग काट देते हैं एंड उस दर्द का हम अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हैं जो वो छोटी सी बच्ची सहती है। और ये दर्द यहीं पे ख़त्म नहीं होता है, सिर्फ काट देना उसका मतलब ख़त्म हो जाना नहीं है, क्योंकि उसके बाद उन्हें कोई भी दवाइयाँ नहीं दी जाती हैं, कोई भी मेडिकल फैसिलिटी नहीं दी जाती है, किसी भी हॉस्पिटल में नहीं ले जाया जाता है, उन्हें सीधा घर ले जाया जाता है। और उसके बाद उन्हें इतनी सारी प्रॉब्लम झेलनी पड़ती हैं। उनको जब भी वो वॉशरूम जाएंगी उनको असहनीय दर्द होगा, जब उनके पीरियड शुरू होंगे तब उनको प्रॉब्लम होगी, जब वो प्रेग्नेंट होंगी, उनका पहला बच्चा होगा तो बहुत ज़्यादा चांसेस होंगे माँ या बच्चे की डेथ के। जी हाँ, बच्चा या माँ मर भी सकते हैं। सो ये जो Female Khatna होता है ना, वो आखिर होता क्यों है अगर इतनी सारी प्रॉब्लम्स हैं? तो ये सिर्फ और सिर्फ धर्म के नाम से हो रहा है। उन इस कम्युनिटी का मानना है कि वर्जिनिटी को आ, सेफ रखने के लिए, मतलब कि जो लड़की है वो सेक्सुअली एक्टिव ना हो शादी से पहले, वर्जिनिटी को सेफ रखा जा सके, सिर्फ इस वजह से ये चीज़ की जाती है परफॉर्म इस कम्युनिटी में। सो डब्ल्यू एच ओ के अनुसार जो Female Khatna होता है या एफ जी एम होता है वो चार तरह का होता है। तो सबसे पहला जो तरीका होता है उसमें जो क्लाइटोरियल ग्लैंड होता है उसको हटा दिया जाता है। सेकंड में clitoris का जितना भी विजिबल पार्ट होता है, जो दिख रहा होता है ऊपर, उसको पूरा का पूरा कट कर दिया जाता है। तीसरे तरीके में जो वॉल्वा का इनर फोल्ड होता है, आपको पता होगा जो हमारी वजाइना होती है उसका जो ऊपरी परत होती है, जो उसके दो ऊपरी दो लिप्स होते हैं उनको वॉल्वा बोलते हैं। तो वॉल्वा का जो इनर पार्ट होता है clitoris के साथ इनर फोल्ड को भी काट देते हैं। एंड कुछ जगहों पे ऐसी प्रैक्टिस, I don't know कि इंडिया में होती है कि नहीं, बट कुछ कंट्रीज में वजाइना की जो ओपनिंग होती है ना उसको सिल दिया जाता है और उसको छोटा कर दिया जाता है। तो ये चार तरीके हैं। अब आप तरीके को सुन के ही ये इतना भयानक लग रहा है, तो सोचिए जिन छोटी छोटी बच्चियों के साथ ये होता होगा वो किस दर्द से गुजरती होंगी। तीस देशों में दो सौ मिलियन से ज़्यादा लड़कियों के साथ Female Khatna हो चुका है और ये वो काउंटिंग्स हैं, ये वो गिनती है जो एफ जी एम के बाद जिंदा बची हैं, क्योंकि बहुत सारी लड़कियां इस पेन को, इस प्रोसेस को झेल नहीं पाती हैं क्योंकि उनकी उम्र कम होती है एंड उनकी डेथ भी हो जाती है। बहुत लड़कियां डिलीवरी के टाइम पे या प्रेगनेंसी के टाइम पे भी उनकी डेथ हो जाती है। तो जो जिंदा बची हैं उनकी काउंटिंग्स ये है, थर्टी कंट्रीज़ में, तीस देशों में दो सौ मिलियन से ज़्यादा, एक मिलियन में दस लाख होता है, तो आप काउंट कर लो दो सौ मिलियन से ज़्यादा लड़कियों के साथ ये हो चुका है। एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में बोहरा समुदाय की पचहत्तर परसेंट लड़कियों के साथ एफ जी एम हो चुका है और आगे हो ही रहा है। इवन जब लॉकडाउन थे तो ये काउंटिंग्स और ज़्यादा बढ़ गई, क्योंकि जो खतना करने वाली फीमेल्स थी वो घर घर जाकर पूछ रहे थे कि मतलब किसी का खतना करना है तो आप बता दो। सो, सिर्फ सेक्सुअल फ्रीडम छीनने के लिए, वर्जिनिटी को सुरक्षित करने के लिए इतनी भयानक प्रक्रिया हमारे इंडिया में हो रही है। बोहरा कम्युनिटी में पचहत्तर परसेंट फीमेल, सोच लीजिए पचहत्तर परसेंट फीमेल का ऑलरेडी एफ जी एम हो चुका है और लाखों लड़कियां अभी भी इस खतरे में जिंदा हैं कि उनका भी आ, खतना होगा, मतलब एफ जी एम होगा उनके साथ। इस प्रथा की वजह से हर साल लाखों लड़कियां और महिलाओं की मौत हो जाती है। भारत में एफ जी एम को Khafz कहा जाता है। दो हज़ार अठारह में मासूमा रानालवी नाम की एक महिला हैं जिन्होंने पी I L डाली थी Supreme Court ने, और Supreme Court ने बोला था कि ये हमारे संविधान के अनुच्छेद पंद्रह और इक्कीस का उल्लंघन है, और ये भी कहा था कि इससे बच्चियों को मानसिक आघात पहुंचता है। मासूमा रानालवी सहित देश और दुनिया के बहुत सारे ऐसे एक्टिव लोग हैं जो इसके खिलाफ लड़ रहे हैं, इस कुप्रथा को बंद कराने के लिए काम कर रहे हैं। मासूमा रानालवी ने भारत में कई पी I L दायर किए कोर्ट्स में। इसके अलावा उन्होंने पी एम नरेंद्र मोदी को भी ओपन लेटर लिखा था। लेकिन आज भी इतना सब होने के बाद भी भारत में इसके खिलाफ कोई भी कानून नहीं बना है और इस पर प्रतिबंध नहीं लगा है, जबकि बहुत सारे कंट्रीज़ में इसको इनलीगल बता दिया गया है और ऐसा करने वालों को सज़ा मिलती है, जुर्माना होता है। लेकिन अभी तक हमारे इंडिया में इस प्रथा पे कोई भी कानून नहीं बना है, कोई भी सज़ा का प्रावधान नहीं है। तो आज भी हमारे भारत में एफ जी एम धड़ल्ले से चल रहा है। तो हमारे समुदाय में ऐसा नहीं होता कहने के बजाय जो इसके खिलाफ लड़ रहे हैं, हमें इसका उनका साथ देना चाहिए। साथ देने के लिए आप बहुत आसान चीज़ कर सकते हैं। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक करिए, इसके नीचे आपकी जो भी सजेशन है, आपकी राय है, वो आप कमेंट में लिखिए और आप कमेंट में hashtag end F G M लिख सकते हैं, स्टॉप एफ जी एम लिख सकते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि उन लोगों तक ये वीडियो पहुँचे जिन्होंने इसके खिलाफ अपने कान बंद करके रखे हुए हैं और इसके खिलाफ कानून नहीं बन रहा है। तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।